आप लोग का बहुत बहुत वेलकम करती हूं तो आज की वीडियो मेरी थोड़ी सबसे अलग है क्योंकि आप सभी लोग जानते हो कि मुझे अभी न्यूबर्ण बेबी हुए हैं तो मैं आज उसी से रिलेटिव कुछ वीडियो बना रही हूं बहुत छोटी से वीडियो बना रही हूं तो आज की वीडियो इधम बहुत ही हेल्फुल होने वाली है जो न्यू मॉम होंगे एशाइद उनके लिए काफी हेल्फुल रहे गी तो मैं आज जैसे बेबी को रैक करना जैसे आप करते हैं उस तरह का वीडियो मैं बना रही हूँ कि बेबी को रैक कैसे करते हैं ऐसे तो जानते होगे कि बेबी को रैक करना कितना जरूर आपने देखा होगा बच्छे रो रहे हैं हमें समझ में नहीं आता है कि हम बच्चे को हो क्या गया है एक्चुली क्या है जब बच्चे जब पेट से बाहर निकलते हैं तो वो खुला-खुला फील हो जाता है चाहिए आप उनको कितना भी कपड़े पहना लो जब तक बच्चे को रैप करके अच्छे से नहीं रखो तो बच्चे कमफर्ट फील नहीं होते हैं क्योंकि बच्चे पेट के अंदर थोड़ा टाइट सा ऐसे करके रहते हैं तो बच्चे को थोड़ा सा वो फीलिंग होना चाहिए तभी लोग बच्चे को रैप करके रखते हैं, कम से कम, वन से टू मन तो मुझे लगता है कि उस तरह रैप करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी बच्चे को कपड़े पहना लो, तभी अगर आप उसको रैप करके अच्छे से सुलाओगे तो बच्चे एकड़म अच्छे से आप लो, बच्चे को रैप करके ही रखनी है नहीं, उस देर के लिए आप उसको खुला छोड़ दो, बट जैसे बच्चे सोते हैं ता आप उसको रैप करके सुलाओगे तो बच्चे काफी कमफर्थ तरीके से अच्छे से सोते हैं, मैं जिस तरह से रैप करती हूँ, आप में वीडियो शेयर कर रही हूँ, I hope आप लोगो मेरी ये वीडियो थोड़ी से करने के लिए जो कप्रे हम यूज करते हैं वो प्योर कॉटन की होनी चाहिए जिसे बच्चे को कोई रैसेस ना हो ना उसमें कोई चुबने वाली चीज हो जिसे बच्चे को खारिस हो जाए इसी बच्चे को राने मतलब एक तरह से सॉप्ट वाले जो कहलो कि टॉवेल सॉप्ट वाली जो होते हैं या नियू वाले वह आप यूज कर सकते हो जो भी नियू कपडे लो आप उसको एक बर अच्छे से वाश करके डिट्टोल में डाल के अच्छे से उसको रनुष कर लो और इस कलर में है, एक ये, और एक मैने वास कर दिये हैं, तो मेरे पास तीम का सेट है, और मेरे पास एक पुराने टॉवल है, तो वो भी बहुत सॉप्ट कपड़े में काफी बड़ी साइज में है, तो मैं उससे भी रैप कर देती हूँ, बट बेभी को रैप करना बहुत ही जाती हूं गुमने इवनिंग के टाइम में नीचे वाकिंग के लिए भी जाती हूं, तो मैं इस तरह की कपड़े में रैप करके ही लेके जाती हूं, ताकि बच्चे अच्छे से कमफट तरीके से सो सके या कमफट फील करें, तो मैं ज्यादा अभी बोलुंगी नहीं, आगे आप लोग बीडियो वाच करना है कि मैंने बेबी को रैट किस तरह से किए है तो आप लोग वीडियो से आप looks और हाथ स्ट्रेट करके जो कपड़े हैं उसके जितने कपड़े बचे हुए हैं दुपटे के उस तरह से कपड़े को उसके बैक साइड में अच्छे से फोल्ड कर देनी है इससे क्या का बेबी एकदम टाइट हो गई अब दोनों पैड स्ट्रेट करके और नीचे के साइड से पैड के साइड से जो कपड़े बचे हैं उसको अच्छे से फोल्ड करके और जो कॉर्णर के साइड के जो कपड़े बचे हैं उसको पहले वाले कपड़े में अच्छे से रैप कर देनी है उसको फोल्ड कर देनी है फ काफी अच्छे से तरीके से बेवी रैप हो गई है अब आप किसी को भी गोद दे सकते हो या खुद गोद लोगे तो काफी अच्छा आपको फील होगा और लेने में भी आपको गोद लेने में भी बनेंगे तो यह देखो अच्छे से मेरी बेवी रैप हो गई है अच्छे से फोल्ड हो गई है अब आप ऐसा नहीं सोचो कि मैंने एकदम पैर हाथ इसको एकदम टाइट कर दी है नहीं बेवी को अच्छे से हाथ पैर चलाने में अच्छा फील हो रहा है ऐसा नहीं कि मैंने एकदम टाइट कर दी है तो इस तरह से देखो मैंने बेवी को रैप कर दी है और मुझे गोद में भी उठाने में काफी अच्छा सा होता है तो आई होप आप लोग को मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद लाएगी तो प्लीज लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करना और मेरे चैनल पर जो नीव है तो आप लोग प्लीज एक बड़ सब्सक्राइब कर लेना और मेरे मोड वीडियो को वाच करना थाइंक्यू, थाइंक्यू फोर वाचिक